Hi everyone, welcome to Abhimanyu IAS. My name is Rohit Garcha and this series is called To the Point. एक ऐसी सीरीज जो कि आपकी प्रीलिम्स की जर्नी को बहुत ही To the Point तरीके से, बहुत ही आसान तरीके से इजी बना देगा। तो To the Point एक ऐसी सीरीज हुई जो कि आपके प्रीलिम्स के लिए टॉपिक्स आपके प्रिपेयर करवाता है, राइट। इस सीरीज के अंदर अगर आपको कोई भी टॉपिक आप यहाँ पे देखते हो, you can consider that topic as done, कि इसके बाहर आपका कुछ भी जो है, उस टॉपिक के थ्रू कोई कोई सवाल जो है वो नहीं आएगा। अगर कोई आएगा तो वो यहाँ पे इस सीरीज के अंदर अगर टॉपिक कवर हो रहा है तो इस वीडियो के अंदर आपका वो कवर हो जाएगा, राइट। आज का टॉपिक एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है, ज्योग्राफी बेस्ड और आईआर इंटरनेशनल रिलेशन दोनों के आ, कहीं पे ये मिड में जाके आपको कहीं ये वाला टॉपिक मिलेगा, है ना। तो आपके दोनों के मिड में कहीं ये टॉपिक लाया करता है, Rasht-Astara Railway, राइट। सो उससे पहले कि ये रेलवे प्रोजेक्ट क्या चीज है हम ये देख लेते हैं कि ये किसका पार्ट है। It is a part of an international north south transport corridor, ठीक है जी। International north south transport corridor कहां से कहां कनेक्ट हो रहा है? देखिए सेंट पीटर्सबर्ग कहां है ये? रशिया, राइट। और अल्टीमेटली कहां इसने कनेक्ट करना है आके? मुंबई, इंडिया, ठीक है जी। तो ये एक ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर जो है यहाँ पे प्लान में है। इसका जो एक पार्ट है which is Rasht Astara Astara railway, ये इसके ऊपर जो है हमारा रशिया ईरान ने डील जो है साइन कर दी है to build Iranian railway line which is the Rasht Astara railway line, है ना। रश्त is a city जो कि आपकी ईरान के अंदर है और अजरबैजान के बॉर्डर पे लगती है, and Astara is a city जो कि आपकी अजरबैजान के अंदर है, ठीक है। तो ये उस बड़े कॉरिडोर का एक छोटा सा पार्ट है। अब देखो यहां पे क्या है, बंदर अब्बास की बात हो रही है, तो which is a port, है ना। और लास्ट में यहाँ पे क्या है, मुंबई। तो यानी कि ये जो है ये एक सी लिंक है थ्रू अरेबियन सी। हम किसकी बात कर रहे हैं कि रेलवे लिंक के बीच में, that means कि ये एक मल्टी मोड ट्रांजिट कॉरिडोर होने वाला है। मल्टी मोड मतलब कि स्टार्टिंग में ये रेल लिंक से और उसके बाद में मतलब ये अलग अलग मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन यूज करता रहेगा, है ना। तो ऐसे वाला है। किस चीज को बाईपास करना चाह रहा है ये? सेंट पीटर्सबर्ग में जो बाल्टिक सी और वो नॉर्वेजियन एरिया, जो नॉर्वे वाला एरिया आता है, वो सबके थ्रू क्रॉस करके फिर हमें मेडिटेरेनियन सी और उसके थ्रू इंडिया में, इंडिया तक पहुंचना पड़ता है ट्रेड के लिए, राइट। इस सबको बाईपास करने के लिए ये ट्रांजिट कॉरिडोर जो है, international north south transport corridor जो है वो बना, बनाने की बात चल रही है। हालांकि सन 2000 के अंदर ही ये जो डील है वो साइन हो चुकी थी। इंडिया, रशिया एंड ईरान, ये तीन कंट्रीज थी इसके मेन प्लेयर जिनके थ्रू ये पैक्ट साइन हुआ था। There are other countries also जो कि इसमें पार्ट ले रही है, बट ये तीन मेन कंट्रीज इसके अंदर रही हैं।
मेडिटेरेनियन सी, अगर आप देख पा रहे हो, अगर मेडिटेरेनियन सी को क्रॉस किया जा रहा है तो यहाँ पे एक बहुत फेमस कनाल है जिसको ये बाईपास करना चाह रहे हैं, जिसका रिसेंटली ये भी बोलना, बोला जा रहा था कि इनकी जो कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा है। अगर आप सुएज कनाल, सुएज कनाल मैं नाम ही ले दिया, मैं सोच रहा था कि आपको कमेंट करने को बोलूँगा, तो जो सुएज कनाल है उसकी फ़ी को बाईपास करने के लिए और ये लंबे रूट को बाईपास करने के लिए ये पर्टिकुलर जो है कॉरिडोर तैयार किया जा रहा है। और इसका जो एक डील है वो साइन हो चुकी है, that is between Russia and Iran, जो कि आपकी अजरबैजान और ईरान के बीच में एक रेल लिंक बनेगा, है ना। और उस रेल लिंक का जो वो है वो ईरानियन रेलवे की रेल लिंक होगी और वो इसका एक छोटा सा पार्ट है, ठीक है जी। इस रेल लिंक को और ज़्यादा समझने से पहले हम एक दो चीज़ें देखते हैं और पहले कॉरिडोर को पूरा देख लेते हैं। The Rasht-Astara Railway is seen as an important link in the corridor intended to connect corridor which is intended to connect India, Iran, Russia, Azerbaijan and other countries via railways and sea. A route that Russia says can rival the Suez Canal as a major global trade route. ठीक है जी। और अभी क्योंकि थोड़ा सा रशिया कॉर्नर्ड भी है तो ये इस टाइप की डील्स थोड़ी सी ज़्यादा ज़रूरी भी हैं, है ना। And we welcome any kind of deal जिसके हम, जिससे हमारा ट्रेड बढ़ेगा या फिर जिससे इंडिया में प्रॉस्पेरिटी आ सकती है। Otherwise also trade is a good thing to do, right. आप जब करते हो you exchange commodities as well as culture, knowledge, everything, right. चलिए, so as I was telling you कि हमने कहाँ से कनेक्ट, कनेक्ट करना है, हमने ये मुंबई को कनेक्ट करना है, कहाँ पे, ये रहा आपका सेंट पीटर्सबर्ग, बहुत ऊपर आपकी वीडियो में आ रहा है, हाँ यहाँ पे है सेंट पीटर्सबर्ग, शायद आपका नाम कट रहा होगा बट इधर है वो सेंट पीटर्सबर्ग, है ना। Here is the Caspian Sea, ये रही आपकी अजरबैजान, है ना, ये रहा आपका ईरान, है ना। तो अभी इसके बीच में एक रेल लिंक है जो आ रहा है, है ना, और हम इसको अल्टीमेटली यहाँ से इसको कनेक्ट करना चाह रहे हैं। ये आपकी ब्लैक सी और इसके थ्रू आपको उधर, अ, वो सी कौन सी थी, बाल्टिक सी, या उसके थ्रू आपको वहां पे बाल्टिक सी मिलती है। इसको पूरा ऊपर से क्रॉस करके यूरोप के थ्रू और अल्टीमेटली मेडिटेरेनियन रेड सी, और आप कहीं पे ये रही आपकी कनाल की लोकेशन, और पूरा घूमने के बाद आप ऐसे यहाँ पे निकल के आते हो and then you come back to Mumbai via the Gulf of Aden, right. अब उसको पूरी तरह बाईपास करके क्या किया जाएगा कि वो यहाँ से अभी फिलहाल यहाँ पे रेलवे लिंक बन रहा है, उधर से इधर, और इसके बाद में यहाँ पे बंदर अब्बास पोर्ट, है ना, और चबहार पोर्ट वगैरह भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ से सीधा मुंबई, तो ये आपका एक सीधा एक लिंक बनेगा, international north south transport corridor. It's a 7200 kilometre multi mode transit system, जो आपको बता रहा था कि रेलवे लाइन और सी रूट दोनों, that connects ship, rail and road routes for moving cargo between India, Iran, Azerbaijan, Russia, Central Asia and Europe. ये भी आपका एक सवाल बन सकता है कि international north south transport corridor intends to connect, तो वो ये सिटीज दे देगा कि सेंट पीटर्सबर्ग, मुंबई, इस टाइप की बात कर देगा वहाँ पे, या फिर वो कोई नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका की कंट्रीज को जोड़ता हुआ दिखा देगा, या ट्रांस नॉर्थ अमेरिका दिखा देगा, मतलब आपको कंफ्यूज करने के लिए कि इंटरनेशनल कहाँ से होगा ये, है ना। तो ये यही है कि आपको India, Iran, Azerbaijan, Russia, Central Asia and Europe, और मेन कंट्रीज हमने बताई दी है कि तीन मेन कंट्रीज कौन सी हैं इसकी जिससे शुरू हुआ था। It was launched on twelve September in two, uh, 2000 in Saint Petersburg by Iran, Russia and India. ठीक है, उनके थ्रू लॉन्च हुआ था for the purpose of promoting transportation cooperation among the member states. ठीक है जी। Since then INSTC membership has expanded to include 10 more countries. कौन कौन सी है इसमें? अब देखो ये एक इंपॉर्टेंट है, एक बारी मैप खोलना, ये सारी कंट्रीज प्लॉट कर लेना और देख लेना मिसिंग कौन सी है, है ना, जिसको आप कंफ्यूज हो सकते हो। इनकेस अगर आपकी ज्योग्राफी स्ट्रांग है, आपको पता है कंट्रीज कहाँ कहाँ पे हैं, है ना, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। जैसे वहां पे सवाल आएगा which one of the following is not a part of international north south transit corridor, है ना। Not a part करने के लिए आपको 10 के 10 याद रखने की जरूरत नहीं है, आपको ये देखना है कि एक्सक्लूडेड कौन सा है जो कि होना चाहिए उस रूट में पड़ रहा है। Azerbaijan, Armenia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkey, Ukraine, Syria, Belarus and Oman, है ना, ये सब इसके पार्ट हैं। अभी यूक्रेन पे क्या स्टेटस रहेगा अभी, अभी तो होल्ड पे ही है, हालांकि इसके ऊपर काम शुरू हो गया, ईरान ने डील साइन कर दी है और वो रेलवे लिंक जल्दी ही बनना शुरू हो जाएगा। Bulgaria has been included as an observer state. The Baltic countries like Latvia and Estonia have also expressed willingness to join. यानी कि बाल्टिक कंट्रीज अभी तक इसके अंदर जुड़ी नहीं है, ठीक है जी, ये वाली जो है लातविया एंड एस्टोनिया, तो यहीं से सवाल उठेगा, है ना। और बुल्गारिया का तो है ही है, थोड़ा सा साथ ही रहता है वो रशिया के। चलिए आगे चलते हैं। तीन राउट्स हैं इसके, है ना। सेंट्रल कॉरिडोर ये कहाँ से, जवाहरलाल नेहरू से शुरू होगा, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट मुंबई में, and connects to Bandar Abbas port Iran on the Strait of Hormuz, ठीक है जी। It then passes through Iranian territory via Nowshahr, Amirabad and Bandar Anzali, runs along the Caspian Sea route to reach the Olya and Astrakhan ports in Russia, ठीक है जी। तो ये हो गया आपका सेंट्रल कॉरिडोर, है ना। अब वो कैसे सवाल पूछेंगे इसके अंदर कि which of the following is included in the central corridor, इस टाइप का सवाल कुछ इसके अंदर आ जाएगा। तो क्यों मैं इसको पूरा पढ़ के आपको बता रहा था, ताकि एक दिमाग में इमेज बनती रहे कि ओके अच्छा स्टे, मुंबई से Strait of Hormuz, then Iran, then road के थ्रू यहाँ पे, इस, इस तरीके से आप, आप इसको याद रख सकते हैं। Western corridor, it connects the railway networks of Azerbaijan, to that of Iran via the cross border nodal points of Astara, जो कि कहाँ है, अजरबैजान में, and Astara Iran, and further to Jawaharlal Nehru port in India via sea routes. तो ये हो गया आपका वेस्टर्न कॉरिडोर। एक है eastern corridor, it connects India Russia to India through the Central Asian countries of Kazakhstan, Uzbekistan and Turkmenistan. ठीक है जी, तो ये तीन राउट्स एंड मोड्स हैं इसके। ठीक है जी, चलिए आगे चलते हैं। अभी जो प्रोजेक्ट पास हो गया है उसके बारे में देख लेते हैं। It is a 162 kilometre railway that will connect the city of Rasht, जो कि ईरान में near the Caspian Sea, to Astara Azerbaijan on the border with Azerbaijan. The new connection will save four days, shave four days off that travelling time frame. किसके कंपैरिजन में चार दिन फ्रेम करने की बात कर, बचाने की बात कर रही है? जब हम इस वाले रूट से आते हैं, है ना, तो उसके कंपैरिजन में इसमें चार दिन बच रहे हैं। चार दिन का मतलब आप समझते हैं, four days is like a good amount of days की अगर आप उसको रोकना चाह रहे हो, किसी चीज़ को बचाना चाह रहे हो, टाइम सेव करना चाह रहे हो, four days is a considerable time किसी चीज़ की डिलीवरी के लिए, राइट। बाकी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, that is all. यहाँ पे थोड़ा सा मैप वर्क देखने वाला है इसके अंदर, हमने ये देखना है कि कौन कौन सी कंट्रीज इसमें इन्वॉल्व हैं, है ना, और थोड़ा सा जो इसका मैप है, मतलब ये हालांकि ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है नहीं है अपने आप में, बट ये जो मैप हाईलाइट होता है ना, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। किस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहा हूँ मैं? फॉर एग्जाम्पल, अब हमारे लिए कैस्पियन सी इंपॉर्टेंट हो गई है सडनली, और वो वहां से सीधा सीधा सवाल आएगा कि कैस्पियन सी के साथ में किन किन कंट्रीज का बॉर्डर लगता है ना, तो हमारे पास आंसर क्या होगा? Iran, we have Turkmenistan, Kazakhstan, we have Ukraine and we have Turkey, है ना। तो इसकी एक लिस्ट बनती है, एक लिस्ट तैयार होती है, है ना, कि और आप लोगों ने ध्यान रखना है कि अब Caspian Sea, Persian Gulf, Red Sea, excuse me, तो इन सब की एक लिस्ट तैयार करके रख लीजिए। इनफैक्ट अगर आप इंटरनेट को सही से यूज़ करेंगे और वहाँ पे जाते हैं, आप इंटरनेट को ढंग से चलाएंगे, तो आपको मिलेगा कि इसके निमोनिक्स ऑलरेडी मेड है, है ना, कि which are the countries having a border with Caspian Sea, तो उसके एक निमोनिक आपको बना हुआ ऑलरेडी मिल जाएगा। ये वीडियोस बहुत छोटी रहती हैं कि मैं आपको इसके ऊपर और डिटेल में कुछ बता सकूं। However this is enough for today, और हमारा जो टॉपिक है उसके लिए भी जितनी इन्फॉर्मेशन दी जा सकती थी To the Point के नज़रिए से वो हो गया है। However I have a lot to say on international standards, इस, इन चीज़ों को लेके, हमारी फॉरेन पॉलिसी इन चीज़ों को लेके, इंटरनेशनल रिलेशन इन जनरल, है ना, तो वो हम इस वीडियो में कवर नहीं कर सकते हैं, तभी I am restraining while speaking कि आपको उतना ही बताऊं कि जितना To The Point के लिए ज़रूरी होगा। However if you wish to cover current affairs holistically, this is a course which is highly recommended. You get a 7 days free trial for this as well.
तो आप सात दिन का फ्री ट्रायल लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद में आपको समझ में आएगा कि करंट अफेयर कवर कैसे किए जाते हैं and how your each and every current affair can add value to your answers in mains, right? All right, that is all for today. Uh, thank you so much. My name is Rohit Garcha and this series is called To The Point. Link is down there और अपनी जो फ्री सेवन डेज का ट्रायल है उसे आप अवेल कर सकते हैं।